हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? भाई स्वागत है आपका आपके ही चैनल Vegipedia पर। तो गाइस आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं mini cake. वैसे तो केक की रेसिपी हमारे चैनल पे पहले भी है, पर आज ये जो केक बनाने जा रहे हैं बहुत ही ट्रेंडिंग है और बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही मज़ेदार सा बनता है, बहुत ही छोटा सा होता है और बहुत ही क्यूट सा लगता है, खाने में बहुत टेस्टी होता है। तो इसके काफ़ी तरह के नाम हैं, जैसे इसे bento cake भी कहते हैं और इसे mini cake भी कहते हैं और इसे टिफ़िन केक भी कहते हैं। बहुत ही ट्रेंड में तो है ही और बहुत ही लाजवाब बनता है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताना चाहूँगी कि bento cake या टिफ़िन केक को हम बहुत ही इजी तरीके से कैसे बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से सिखाऊंगी आपको, बिल्कुल बिल्कुल जैसे घर वाला एक तरीका होता है ना, उसी इजी तरीके से सिखाऊंगी। तो तो गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको एक बात कहना चाहूँगी कि जिन जिन लोगों ने अभी तक हमारे को सब्सक्राइब नहीं किया या हमारे चैनल पर नए हैं, वो जल्दी से जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उनको मिलती रहे। और Vegipedia फैमिली को भाई बहुत जल्दी से हमने बहुत बड़ा बनाना है, तो ढेर सारा प्यार, ढेर सारे कमेंट, तो ये प्यार अपना देते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर केक को मैंने पहले से बेक करके रख लिया था, तो आप यहाँ देख सकते हैं केक में बहुत ही बढ़िया सी एक जाली आई है और बहुत ही सॉफ्ट केक हमारा यहाँ पर बनके तैयार हुआ है। वैसे तो मेरे चैनल पे केक की रेसिपी है और आप जाके केक कैसे कुक करते हैं वो भी देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो अब मैं यहाँ पर एक गोल साइज की कटोरी का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी कुकी कटर का भी यूज़ कर सकते हैं जिससे एक गोल शेप आ जाए। तो आप यहाँ देख रहे हैं ऊपर से मैंने एक बड़े साइज़ की कटोरी को रखा है और मैं साइड से इसको नाइफ से अच्छे से कट कर रही हूँ ताकि एक प्रॉपर राउंड शेप आ जाए। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक राउंड शेप आ चुकी है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया था, मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आज आपको केक बनाना बता रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं केक की मैंने तीन लेयर्स कर दी हैं। यहाँ पर मैंने उसी केक को तीन तीन पार्ट्स में अच्छे से कट कर लिया है। और अब हम एक कटोरी में लेंगे पानी और इसके अंदर थोड़ी सी चीनी को हम मिक्स कर लेंगे। एक मीठा पानी हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं और हमने जो हमारी ब्रेड थी केक की उसके ऊपर लगाएंगे। वैसे तो बहुत ही सॉफ्ट हमारा केक बना है, पर फिर भी ये लगाने से एक बहुत ही बढ़िया सा टेक्सचर आता है। चीनी वाला पानी लगाने के बाद हम इसके ऊपर से अच्छे से कवर करते हुए व्हिप क्रीम लगाएंगे। व्हिप क्रीम को ना मैंने पहले से ही व्हिप करके रखा हुआ है और इसके ऊपर अच्छे से हम इसे पूरे अच्छे से लेयर देंगे।
अब वही सेम प्रोसीजर मैं दोबारा से करूँगी। व्हिप क्रीम लगाने के बाद मैंने दूसरी स्लाइस को रख दिया है और वही चीनी वाला पानी हम इसके ऊपर लगाएंगे और इसके ऊपर से लगाएंगे हम अपनी व्हिप क्रीम। आप चीनी वाला पानी अगर आप नहीं लगाना चाहते तो आप कोई भी फ्रूटी लेके इसके ऊपर लगा सकते हैं, उससे भी बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। और फिर वही प्रोसीजर दोबारा से करेंगे। तीसरी लेयर लगाने के बाद फिर हम लगाएंगे अपना वही चीनी वाला पानी और अच्छे से इसको कवर कर देंगे और इसके ऊपर से लगाएंगे हम अपनी व्हिप क्रीम। जो हमारी ये व्हिप क्रीम लग रही है, अब लास्ट, लास्ट हमारी है, फाइनल हमारी व्हिप क्रीम लग रही है, तो आप इसे अच्छे से फैलाते हुए लगाएं और पूरा अच्छे से कवर कर दें व्हिप क्रीम से, ऊपर से नीचे से पूरा प्रॉपर इसे आप अच्छे से फैलाते हुए कवर करें। आप देख सकते हैं कि जैसा कि मैंने व्हिप क्रीम से इसे अच्छे से कवर कर दिया है और अब मैंने यहाँ पर यूज़ किया है डार्क चॉकलेट कंपाउंड और इसे मैंने मेल्ट कर लिया है और एक पाइपिंग बैग में मैं इसे फिल करके इस तरह से इसके ऊपर से, केक के ऊपर से आप देख रहे हैं डेकोरेट कर रही हूँ। यहाँ पर केक को डेकोरेशन के लिए मैंने थोड़े से ओरियो बिस्किट का यूज़ किया है और रेड जेल का यूज़ किया है। आप चाहें आपके पास जो भी सामान हो आप उससे इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सा केक बहुत ही जल्दी, बहुत ही जल्दी जल्दी से बनके तैयार हो चुका है। और आपको मैं यहाँ पर केक को कट करके दिखाऊं, बहुत ही सॉफ्ट केक आप यहाँ पर देख रहे हैं, बहुत ही बढ़िया सा सॉफ्ट केक हमारा बना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारे केक में प्रॉपर थ्री लेयर्स आई हैं, जैसे कि हमने थ्री लेयर्स अंदर व्हिप क्रीम की लगाई थी। बहुत ही मज़ेदार केक हमारा यहाँ पर बनके तैयार हो चुका है। तो आप भी बहुत ही आसानी से इस केक को अपने घर पे बना सकते हैं और अपने घर में बच्चों को बनाकर खुश कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको केक की हमारी ये रेसिपी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।